Hello friends, welcome to exam trainer YouTube channel. Exam trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम देखेंगे पिछले वर्ष के प्रश्न यानी ntpc और group d के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा। और आज का जो सीरीज है आपका अंतरिक्ष एवं रक्षा प्रौद्योगिकी क्वेश्चन होगा और ये आपका छठवां लेक्चर है। तो प्लीज़ आप जो है हमारे इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने कि अंतर्राष्ट्रीय भूभौतिकीय वर्ष आईनी की आई जी वाई कब मनाया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर और सत्तर में और उन्नीस सौ अड़सठ। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है आपका उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में जो है अंतर्राष्ट्रीय भूभौतिकीय वर्ष यानी आई जी वाई मनाया गया था। अब इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय भूभौतिकी वर्ष यानी I G Y international geography geography geophysical year जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन से दिसंबर उन्नीस सौ अंठावन के मध्य मनाया गया था। तो ये है आपका इस प्रश्न का आंसर और डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मोटर ग्राइंडर में इस्तेमाल किया जाता है? मोटर ग्राइंडर में इस्तेमाल किया जाता है split phase induction motor, capacitor starter start capacitor, run induction motor, synchronous motor और कैपेसिटर स्टार्ट इंडक्शन मोटर। इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर जो है मोटर ग्राइंडर में इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो मिक्सर ग्राइंडर में स्प्लिट फेज इंडक्शन मोटर इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस गति के कारण सीसा पर बच्चा ऊपर और नीचे आता है? किस गति के कारण सीसा जो होता है आपका सी और सा पर बच्चा जो है ऊपर और नीचे आता है? रोटरी गति, कर्विलिनियर गति, ब्राउनी गति और ऑसिलेटरी गति। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, ऑसिलेटरी गति के कारण जो है बच्चा जो है सीसा पर जो है ऊपर और नीचे आता है। अब इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो दोलनी गति यानी ऑस्ट्रेलरी ऑसिलेटरी मोशन के कारण सीसा पर बच्चा ऊपर और नीचे जाता है। यदि कोई पिंड आवर्त गति में एक ही पथ पर किसी निश्चित बिंदु यानी साम्य स्थिति के इधर उधर गति करता है तो पिंड की गति जो है दोलनी गति कहलाती है, ऑसिलेटरी मोशन कहलाता है। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नीचे एक अभिकथन है और एक कारण दिया गया। अभिकथन है कि भारत में स्मार्टफोन उपयोगकर्ताओं की संख्या में तेजी से वृद्धि होती हुई दिख रही है। अभिकथन है, कारण है उत्तम थ्री जी और फोर जी कवरेज सस्ती कीमत के साथ है। तो इसका जो है आपका राइट आंसर हो सकता है। ए आपका ये तो बात सत्य है, दूसरा कारण भी आपका सत्य है कि थ्री जी से फोर जी कवरेज सस्ती कीमत के साथ है, इसलिए जो है ए और आर दोनों सही है और आर जो है ए का उचित व्याख्या करता है, इससे यानी सस्ती हो जा रही है थ्री जी और फोर जी सस्ती है, इसलिए जो है लोग ज़्यादा स्मार्टफोन की उपयोगकर्ताओं स्मार्टफोन उपयोगकर्ताओं की संख्या बढ़ रही है। तो ये है आपका इस क्वेश्चन का right answer option number C, A और आर दोनों सही है और आर ए की उचित व्याख्या करता है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही है। अब इसकी डिटेल्स है कि हाल ही के समय में भारत में स्मार्टफोन उपयोगकर्ताओं की संख्या में तेज़ी से वृद्धि होती हुई दिखी है और इसका सीधा सा कारण संचार कंपनियों द्वारा सस्ती कीमतों पर उत्तम थ्री जी और फोर जी कवरेज सुविधा प्रदान करना है और इसके अतिरिक्त बाजार प्रतिस्पर्धा स्वरूप स्मार्टफोन की कीमतों में आई कमी भी इनके उपयोगकर्ताओं में हुई वृद्धि का एक क्या है कारण है। तो ये इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि 2016 ExoMars trace gas orbiter, 2016 ExoMars trace gas orbiter उस मंगल ग्रह मिशन की श्रृंखला का पहला मिशन है जो दो अंतरिक्ष एजेंसियों यूएसए, यूरोप और किसके द्वारा जो है संयुक्त रूप से चलाया गया है? JAXA Japan, NASA America, ISRO Bharat और रॉसकॉस्मोस रूस। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, रॉसकॉस्मोस रूस और ईएसए यूरोप के द्वारा जो है 2016 ExoMars trace gas orbiter चलाया गया था मंगल ग्रह मिशन के लिए। अब इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो 2016 ExoMars trace gas orbiter मंगल ग्रह मिशन की श्रृंखला का पहला मिशन है जो दो अंतरिक्ष एजेंसियों ईएसए यूरोप एवं रॉसकॉस्मोस रूस द्वारा संयुक्त रूप से चलाया गया है और 14 मार्च 2016 को मंगल पर जीवन के लक्षण ढूंढने के लिए यूरोपियन स्पेस एजेंसी ईएसए एवं रस, Russian federal space agency Roscosmos द्वारा एक रोबोटिक प्रोब का प्रक्षेपण बायकोनूर कजाकिस्तान से किया गया था। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से क्या भारत के अंतर्ग्रहीय मिशन से संबंधित है? निम्नलिखित में से क्या भारत के अंतर्ग्रहीय मिशन से संबंधित है? पहला ऑप्शन है सरल, जुगनू, मंगलयान, अनुसैट। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number C है, मंगलयान है आपका भारत के अंतर्ग्रहीय मिशन से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी सही है। अब इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो Mangal mission S M O M जिसे मंगलयान भी कहा जाता है, 24 सितंबर 2014 को मंगल ग्रह की कक्षा में स्थापित एक अंतरिक्ष यान है और यह 5 नवंबर 2013 को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा छोड़ा गया था।
और यह जो है भारत का पहला अंतर्ग्रहीय मिशन है एवं सोवियत अंतरिक्ष कार्यक्रम नासा और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के बाद इसरो मंगल ग्रह पर पहुंचने वाली चौथी अंतरिक्ष एजेंसी बन गई है। और भारत जो है मंगल ग्रह की कक्षा में पहुंचने वाला पहला एशियाई राष्ट्र है और विश्व का पहला राष्ट्र है जिसने पहले प्रयास में इस मुकाम को हासिल किया है। भारत जो है मंगल ग्रह की कक्षा में पहुंचने वाला पहला एशियाई राष्ट्र है और विश्व का पहला राष्ट्र है जिसने जो है पहले ही प्रयास में इस मुकाम को हासिल किया। तो ये था इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। प्रोजेक्ट लून किसकी एक खोज इंजन परियोजना है जिसके माध्यम से उच्च ऊंचाई वाले हीलियम से भरे गुब्बारे का प्रयोग कर ग्रामीण और दूरदराज के क्षेत्रों में इंटरनेट की पहुंच प्रदान की जा सके। पहला ऑप्शन है गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल और याहू। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, गूगल ने जो है प्रोजेक्ट लून की खोज की और इस परियोजना इंजन खोज गूगल की इंजन की परियोजना है जिसके माध्यम से उच्च ऊंचाई वाले हीलियम से भरे गुब्बारे का उपयोग कर ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों में इंटरनेट की पहुंच प्रदान की जा सकेगी। ये आपका right answer option number A Google, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number A है। अब इसके डिटेल्स की बात करते हैं तो प्रोजेक्ट लून गूगल की एक परियोजना है जिसके माध्यम से उच्च ऊंचाई वाले हीलियम से भरे गुब्बारे का उपयोग कर ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों में इंटरनेट की पहुंच प्रदान की जा रही है और प्रत्येक गुब्बारा 5000 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में इंटरनेट कवरेज प्रदान करता है। और इस परियोजना के तहत पृथ्वी की सतह से 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर हवा में तैरने वाले गुब्बारे स्थापित किए जाते हैं। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, समुद्र में फैले तेल को हटाने के लिए तेल जैपर तकनीकी किसके द्वारा विकसित की गई है? समुद्र में फैले तेल को हटाने के लिए तेल जैपर तकनीकी किसके द्वारा विकसित की गई है? आईआईटी, टेरी, सीएससी, इसरो। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, टीईआरआई टेरी के द्वारा जो है समुद्र में फैले तेल को हटाने के लिए तेल जैपर तकनीकी द्वारा विकसित की गई है। अब इसकी डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। तो इसके डिटेल्स आपके सामने कि समुद्र में फैले तेल को हटाने के लिए तेल जैपर ऑयल जैपर ऊर्जा एवं संसाधन संस्थान TERI the energy and resource institute द्वारा विकसित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मोबाइल फ़ोन में टच स्क्रीन पैनल के प्रकार में क्या शामिल नहीं है? प्रतिरोधक, कैपेसिटिव, ध्वनि संप्रेषण, प्रकाश संप्रेषण। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number C है, ध्वनि संप्रेषण नहीं होता है। जो आपका मोबाइल फ़ोन की टच स्क्रीन होता है उसके पैनल में जो है ध्वनि संप्रेषण नहीं होता है, बाकी प्रतिरोधक, कैपेसिटिव, प्रकाश संप्रेषण ये तीनों होते हैं। तो ये इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर सी सही है। अब इसके रिडल्स के बात करते हैं तो टच स्क्रीन एक ऐसा पटल है जिसमें स्पर्श के माध्यम से डेटा भरा जा सकता है और ऐसा करने के लिए किसी कुंजी पटल की आवश्यकता नहीं होती है। और टच स्क्रीन के प्रकारों में प्रतिरोधक, कैपेसिटिव तथा प्रकाश संप्रेषण टच स्क्रीन में शामिल है। ये इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अंतरिक्ष पर्यटन का मतलब क्या है? वैज्ञानिक अंतरिक्ष अन्वेषण, छुट्टी मनाने के लिए अंतरिक्ष यात्रा और केवल हवाई यात्रा के माध्यम से दुनिया घूमना और मंगल ग्रह तक पहुंचना। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, छुट्टी मनाने के लिए अंतरिक्ष यात्रा जो है अंतरिक्ष पर्यटन का मतलब नहीं है। अब इसके डिटेल्स की बात करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी सही है। डिटेल्स आपके सामने कि अंतरिक्ष पर्यटन से आशय है कि उन्नत तकनीक एवं अकूत धन के बल पर रोमांच हेतु अंतरिक्ष यात्रा करना, और इस प्रकार सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प जो है बी होगा, जो अमेरिका के डेनिस टीटो विश्व के प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक थे। डेनिस टीटो जो है अमेरिका के हैं और ये विश्व के प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक हैं डेनिस टीटो। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का ये था आपका डिटेल्स। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के पास इसे शेयर भी करें। और जो भी आपको सुझाव देना आप कमेंट के माध्यम से अपनी सुझाव दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप हमारे इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर लें, ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ऑल the best.